नमस्कार दोस्तों, बहुत साथ आपका हमारे चैनल में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको बहुत ही खास जानकारी देंगे और एक बहुत ही काम की जानकारी देने वाले हैं। दोस्तों इस वीडियो में हम बताएंगे कि आप किस तरह से सिर्फ महीने के पचपन रुपये जमा करके, जी हाँ, हर महीने सिर्फ पचपन रुपये जमा करने के बाद आप हर साल छत्तीस हज़ार रुपये ले पाएंगे। या सीधे शब्दों में समझिए तो हर महीने आपको तीन हज़ार रुपये मिलते रहेंगे सिर्फ पचपन रुपये मासिक जमा करने के बाद। दोस्तों ये भारत सरकार की एक नई स्कीम है। दोस्तों इस स्कीम की पूरी जानकारी इस वीडियो में हम आपको देंगे। दोस्तों इस वीडियो को पूरा जरूर देखिए। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए अच्छी अच्छी वीडियो के लिए। तो दोस्तों इस स्कीम के अंदर किन लोगों को आवेदन करना है, किन लोगों को इसका लाभ मिलेगा, किस तरह से लाभ मिलेगा, क्या इसकी फैसिलिटीज़ हैं, दोस्तों सारी जानकारी इस वीडियो में आपको मिल जाएगी। तो दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं कि क्या वो स्कीम है जिसके बारे में इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं। दोस्तों इसका नाम है प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन योजना। दोस्तों अब ये योजना क्या है? दोस्तों अगर आप छोटे-मोटे मजदूर हैं, छोटे-मोटे क्रमिक हैं, छोटे-मोटे कहीं भी काम करने वाले हैं, आपकी इतनी कमाई नहीं है कि आप ज़्यादा इन्वेस्ट कर सकें, तो आपको इस स्कीम के अंदर सिर्फ पचपन रुपये हर महीने जमा करने हैं और आप जब साठ साल के हो जाएंगे तो आपको उसके बाद मिलेगी हर महीने तीन हज़ार रुपये की पेंशन। जी हाँ, यहाँ पर सरकार ने अब सभी लोगों को पेंशन देने के लिए अलग-अलग तरह के पेंशन प्लान यहाँ पर स्टार्ट कर दिए हैं। तो अगर आप छोटे-मोटे कर्मचारी, क्रमिक हैं, मजदूर हैं, लेबर क्लास से आते हैं तो आप इस स्कीम के अंदर आवेदन कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर किस तरह से आवेदन करना है, दोस्तों क्या होगी आपकी योग्यता? दोस्तों योग्यता आपकी होगी अट्ठारह साल से, अगर आपकी उम्र अट्ठारह से चालीस साल तक है तो आप इसके अंदर आवेदन कर सकते हैं। जी हाँ, अगर चालीस साल से उम्र आपकी ज़्यादा है तो आप इसके लिए अयोग्य रहेंगे। तो अगर आप अट्ठारह से चालीस साल के हैं तो आप इसके अंदर आवेदन कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर आपको कितने रुपए इन्वेस्ट करने पड़ेंगे? यहाँ पर मान लीजिए अगर आपकी उम्र आज अट्ठारह साल है तो आपको पचपन रुपये हर महीने जमा करने पड़ेंगे और जब आप साठ साल के हो जाएंगे तो उसके बाद आपको मिलेगी तीन हज़ार रुपये की हर महीने की पेंशन। लेकिन वहीं पर अगर आपकी उम्र मान लीजिए आज चालीस साल है तो यहाँ पर आपको हर महीने जमा करने पड़ेंगे दो सौ रुपये प्रति माह। तो दोस्तों यहाँ पर जितने रुपए आपके जमा होंगे उतने ही रुपए सरकार भी अपनी तरफ से जमा करेगी और जब आप रिटायर होंगे या साठ साल के बाद की जो आपकी उम्र होगी तो उसके बाद सरकार की तरफ से मिलेगी हर महीने तीन हज़ार पेंशन या मान लीजिए सालाना छत्तीस हज़ार रुपये। दोस्तों इसका बेनिफिट क्या है? इसका बेनिफिट ये है कि मान लीजिए जब आप इस पेंशन को पूरा ले लेते हैं तो साठ साल की उम्र के बाद आपको पेंशन तो मिलेगी ही, या अगर पेंशन धारक या मान लीजिए अगर आपने पेंशन प्लान इसको ले लिया, अगर आपकी या पेंशन धारक की अगर मृत्यु हो जाती है तो उनके नॉमिनी को फिफ्टी परसेंट पेंशन भी मिलती रहेगी। अब दोस्तों बात करते हैं कि यहाँ पर आप आवेदन कहाँ कर सकते हैं। दोस्तों आवेदन करने के लिए आपको नज़दीकी जो सी एस सी सेंटर होते हैं, यानी कि जो कॉमन सर्विस सेंटर होते हैं, जो कंप्यूटर पर फॉर्म भरने का काम करते हैं आपके आसपास कहीं पर भी, आप उधर जाइए, आपको इस योजना के अंदर आवेदन करने की उनसे बात करनी है और वो आपका आवेदन कर देंगे। पहली पेमेंट आपको वहीं करनी है और उसके बाद आप चाहें तो अपने बैंक अकाउंट से डायरेक्ट पेमेंट भी कटवा सकते हैं। दोस्तों अगली बात कि इसके अंदर आपको डॉक्यूमेंट क्या-क्या देने पड़ेंगे। डॉक्यूमेंट के लिए आपको सिर्फ देना है अपना आधार कार्ड और दूसरा आपको देना है अपना बैंक अकाउंट की डिटेल। चाहे आप जनधन अकाउंट की डिटेल दे दीजिए, चाहे आप अपने जो भी सेविंग अकाउंट की डिटेल है वो आप वहाँ पर दे दीजिए। उसके बाद आपकी डिटेल सबमिट होने के बाद आपको एक नंबर इशू कर दिया जाएगा और जब आप 60 साल के हो जाएंगे तो 60 साल की उम्र के बाद आपको हर साल मिलेगी 36000 रुपये की पेंशन। तो दोस्तों बहुत ही अच्छी स्कीम है, बहुत ही कमाल की स्कीम है और कोई भी फेक स्कीम नहीं है ये। इसके अंदर अगर आप छोटे मोटे तमगे के कर्मचारी वगैरह हैं तो आप ज़रूर इसके अंदर आवेदन कीजिए और इस योजना का लाभ लीजिए। तो दोस्तों कैसी लगी आपको जानकारी प्लीज़ हमें कमेंट करके बताइए। अगर अच्छी लगी तो अपने दोस्तों परिवार के साथ इसे शेयर कीजिए ताकि वो भी इस योजना का लाभ ले सकें। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। आपकी स्क्रीन के ऊपर सब्सक्राइब के लाल निशान पर टच करके और उसके बाद घंटे के निशान पर जरूर टच कीजिए ताकि हमारी बनाई हुई नई नई वीडियो लगातार आपको मिलती रहे। ये बिल्कुल फ्री होता है और आप इससे बहुत ज़्यादा फायदा उठा सकते हैं। तो अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।